जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel railway तक में। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि भारतीय रेलवे में प्रत्येक वर्ष साल के लास्ट में प्रमोशंस आता है, जो कि सभी पोस्टों पर एक निर्धारित क्राइटेरिया के अनुसार इनको प्रमोशन दिया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देखेंगे, divisional office personnel department Mysore के द्वारा 9/10/2023 को यहाँ पर एक लेटर जारी किया गया है, जिसमें कि सीनियर डीएमई मैसूर सब्जेक्ट है यहाँ पर trade test for the promotions to the post of technician three of mechanical department. यानी कि भारतीय रेलवे में जो मैकेनिकल डिपार्टमेंट में कार्यरत कर्मचारी हैं, जिसमें कि यहाँ पर मैसूर डिवीज़न में जो भी कर्मचारी है उनका यहाँ पर प्रमोशन होना है। जिसके अलावा प्रमोशन से पहले ट्रेड टेस्ट होता है, तो उस ट्रेड टेस्ट के लिए यहाँ पर एक कैंडिडेट की लिस्ट जारी की गई है, जिसमें कि कैंडिडेट को कैटेगरी वाइज यहाँ पर प्रमोशन दिया गया है। वीडियो के स्टार्टिंग में आपसे मेरा एक क्वेश्चन है, जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा कि जो भी प्रमोशन होता है वह क्या कैटेगरी वाइज होना चाहिए, जो कि प्राइवेट जॉब में हो या गवर्नमेंट जॉब में हो, यानी कि S C, S T, O B C, general को सभी कैटेगरी वाइज को प्रमोशन दिया जाना चाहिए, या सभी को एक प्रकार से जो भी उनका मेरिट लिस्ट है उस हिसाब से उनको प्रमोशन दिया जाना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, नेक्स्ट यहाँ पर the following employees of assistant C N W in level one of seventh pay commission mechanical department are likely to be considered for the promotion to the post of tech 3। यानी कि यहाँ पर जो नीचे नाम दिए गए हैं assistant C N W level one के जो एम्प्लॉयज़ है उनको जो प्रमोशन है वह टेक थ्री यानी कि लेवल टू में हो जाएगा। जो देखेंगे trade test for the post of technician three category may be conducted and the result of trade test may please be sent to this office. यानी कि जो भी पोस्ट होती है उसमें प्रमोशन होने से पहले उस भी जिन भी कैंडिडेट का नाम आया है प्रमोशन लिस्ट में उनका एक ट्रेड टेस्ट होता है, जिसमें कि जो भी कार्य वे कर्मचारी भारतीय रेलवे में करते हैं उससे रिलेटेड उनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसमें कि अगर वो कैंडिडेट पास हो जाता है तो उनको प्रमोशन दे दिया जाता है। इसके बाद यहाँ पर आप सीरियल नंबर देख सकते हैं, कैंडिडेट का यहाँ पर नाम है, इसके अलावा यहाँ पर पीएफ नंबर है, इसके अलावा यहाँ पर कास्ट यानी कि कैटेगरी दी गई है और किस स्टेशन पर कार्य शो किया गया है। जिसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे टोटल कैंडिडेट के जिनका प्रमोशंस आया है उसमें यहाँ पर 19 है। यहाँ पर टोटल 37 कैंडिडेट का यहाँ पर प्रमोशन लिस्ट में नाम आया है। इसके अलावा यहाँ पर अब कास्ट की बात की जाए, किस कास्ट यानी कि कैटेगरी से कितने कैंडिडेट को यहाँ पर प्रमोशन मिला है, तो यहाँ पर आप देखकर आश्चर्यजनक हो जाएंगे, क्योंकि तो यहाँ पर टोटल 37 लोगों का प्रमोशन हुआ है, जिसमें कि आप यहाँ पर टोटल 37 में से कैटेगरी वाइज देखेंगे तो ओबीसी में यहाँ पर पाँच कैंडिडेट को प्रमोशन दिया गया है। जनरल की बात की जाए तो जनरल में तीन कैंडिडेट को यहाँ पर प्रमोशन मिला है, जो कि जनरल में यहाँ पर सबसे कम प्रमोशन, इसके बाद ओबीसी में उसका हाफ। इसके अलावा एसटी की बात की जाए तो यहाँ पर एसटी को जो प्रमोशन मिला है वह 10 सीट पे मिला है और यहाँ पर सबसे अधिक जिस कैटेगरी में प्रमोशन मिला है वह एससी है, जिसमें कि यहाँ पर टोटल 19 पोस्ट पर एससी कैंडिडेट को यहाँ पर प्रमोशन मिला है। तो इस प्रकार से 37 पोस्ट को यहाँ पर इस प्रकार से प्रमोशन दिया गया है, जिसमें कि आप यहाँ पर देखेंगे लगभग एससी प्लस एसटी यानी कि स्पेशल कैटेगरी को 29 पोस्ट पर यहाँ पर प्रमोशन दिया गया है, जो कि 37 का लगभग 75% से 80% इनको प्रमोशंस मिला है, जैसे कि आप सभी यहाँ पर भी देख सकते हैं, काउंट कर सकते हैं। इसके बाद बात की जाए इनके सर्विस टाइम की, तो जो ओबीसी कैंडिडेट को यहाँ पर और जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट को प्रमोशन दिया गया है वह 2012 वाले और 2014 वाले कैंडिडेट हैं जिनको यहाँ पर प्रमोशंस मिला है। इसके अलावा एससी एसटी के कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका ज्वाइनिंग 2022 में हुआ है और इनका अभी प्रोविज़न पीरियड भी कंप्लीट नहीं हुआ है, उनको भी यहाँ पर प्रमोशंस मिल गया है। इस पर आपकी क्या राय है वह आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।